हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। बात कर रहे हैं सीरियल गुम है किसी के प्यार में के अपकमिंग एपिसोड के बारे में। हाँ, मुझे मालूम है बहुत दिन हो गए, लगभग चार पांच दिनों के बाद आज वीडियो आ रहा है और आप सभी लोगों ने सवाल ढेर सारे पूछे कि रजत भैया भला आप गायब कहां पर हो गए हैं। तो देखो यार, मैं इसीलिए कहता हूं ना यार, इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लो, वहां पर भी सपोर्ट कर दो, because वहां पर मैं फटाफट से अपडेट कर देता हूं कि मैं कहां हूं, क्या कर रहा हूं और कैसे कर रहा हूं। वेल, मैं आप सभी को बता दूं कि मेरे घर पर थी शादी मेरे बड़े भैया की और उसी के कामकाज में मैं लग रखा था। फोटोज वीडियोज मैंने इंस्टाग्राम पर अपलोड कर दी है और कुछ बची है तो और कर दूंगा, तो वहां पर जाकर आप देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में, यूजर नेम नजर आ ही रहा है। चलिए टॉपिक पर पकड़ लेते हैं हम लोग, क्योंकि सवाल आपके बहुत सारे आ चुके हैं। आने वाले एपिसोड का प्रीकैप एक्साइटेड नहीं बल्कि एक्साइटमेंट को झकझोर देने वाला है, क्योंकि ईशान और सभी को अलग होते हुए भला कौन देखना चाहेगा। लेकिन उसी के साथ ही यहां पर एक ऐसी अपडेट और जो थंबनेल देखकर आप अंदर आए हैं उसको लेकर भी तगड़ी अपडेट आपके लिए मैं लेकर आया हूं। जी हां, मैं बात कर रहा हूं एसीपी बाजीराव के बारे में। अब देखो, सबसे पहले तो यहां पर हम बात कर लेते हैं आने वाले एपिसोड की। तो यहां पर सभी जो है पूरी तरीके से पता लगाने की कोशिश कर रही है कि आखिरकार जो चिन्मय भोसले है वो चाहते क्या हैं, और 24 घंटे अगले जो है भोसले परिवार के लिए भरी भारी पड़ने वाले हैं, क्योंकि यहां चिन्मय ने चैलेंज कर दिया है कि अगले 24 घंटे में ये प्रॉपर्टी मुझे मेरे नाम पर चाहिए, वरना मैं मेरा वो रूप दिखाऊंगा जो आप कभी भी देख नहीं पाएंगे और ना सहन पाएंगे और आपकी इज्जत पूरी तरीके से मिट्टी में मिल जाएगी। अब यहां पर यशवंत जितना ज्यादा रूड है, जितना ज्यादा क्रूर है, उतना ही जो चिन्मय है वो यहां पर ढीठ दिखाया गया है और उतना ही चार्मिंग भी दिखाया गया है, तो पसंद आ रहा है सभी को कैरेक्टर। अब यहां पर यशवंत को ना चाहते हुए भी वो देहरादून वाली जमीन जो है आने वाले एपिसोड में चिन्मय को देनी ही पड़ेगी और उसकी रकम जो है वो चिन्मय को देनी पड़ेगी, क्योंकि यहां पर वो चिन्मय के आगे दबे या ना दबे, लेकिन शिखा जब बात करने वाली है डिवोर्स की और इन सब सारी चीजों की, स्त्री धन की, तो यहां पर यशवंत और अक्का साहेब को ना चाहते हुए भी चिन्मय को जो है, अक्का साहेब तो चाहती है वेल कि बच्चे को सब कुछ दे दिया जाए, यशवंत नहीं चाहता है, और यहां पर पूरी तरीके से पैसे जो है वो चिन्मय को मिलने वाले हैं आने वाले एपिसोड में। और सभी जब सपोर्ट करने वाली है यहां पर चिन्मय का, जब सारे घर वाले चिन्मय के अगेंस्ट होंगे तो सभी जब अनएक्सपेक्टेड तरीके से सपोर्ट करने वाली है चिन्मय का, तो इस सभी के लिए बहुत ही ज्यादा मुश्किल होगा। और ईशान को लेकर अब आप आने वाले एपिसोड में कहोगे, मैं तो यही कहूंगा कि टमाटर वमाटर लेकर बैठ जाना, वेल टीवी पर मत मारना, नुकसान आप लोगों का हो जाएगा, पर आपका मन जरूर होगा तो उसको हाथों में ही फोड़ लेना, because यहां पर ईशान करने ही कुछ ऐसा वाला है आने वाले एपिसोड में। अब वो क्या है मैं आपको बताऊंगा, एसीपी के बारे में बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले ईशान भाई साहब के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि यहां पर सीरियल के लीड एक्टर तो वो ही हैं। अब यहां पर ईशान आने वाले एपिसोड में आकर सभी को पूरी तरीके से रियलाइज करा देगा कि वो सिर्फ एक स्टूडेंट है उसकी, और उसका टारगेट सिर्फ एक होना चाहिए, वो है यूपीएससी का एग्जाम क्रैक करना, उसके अलावा उसकी लाइफ का कोई मकसद नहीं होना चाहिए। यहां पर वो सभी को इनडायरेक्टली समझा देगा कि ईशान और उसकी सभी सभी की शादी कोई मायने नहीं रखती है, उसका कोई वजूद नहीं है, और यहाँ पर उनका कोई भविष्य भी नहीं है, बस वो वहीं तक है जब तक सभी एक आईएएस ऑफिसर नहीं बन जाती और हरिणी ताई ठीक नहीं हो जाती है। ऐसे में यहाँ पर सभी के सारे मंसूबे और उसका दिल दोनों टूटते हुए आपको नजर आएंगे। हालांकि ईशान को आने वाले एपिसोड में खुद को रियलाइज होने वाला है कि मैंने कितनी बड़ी गलती कर दी है सभी को ये सारी चीजें बोलकर, because उसे भी समझ में आने वाला है कि कहीं ना कहीं पर वो भी सभी से अटैचमेंट रखता है। अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर हमारे सभी सभी के फेवरेट यानी कि एसीपी बाजीराव के बारे में, क्योंकि आज के एपिसोड में बरसों की तपस्या लग रही है मुझे तो। उसके बाद हमें सीरियल के अंदर बाजीराव का जिक्र सुनने को मिला जब सभी पुलिस वाले को कहती है कि आपके एसीपी साहब से बात कराती हूं ना मैं अभी, और पुलिस वाले की हालत खराब हो जाती है। तो आशा की एक किरण आ गई हम सभी के सामने कि एसीपी बाजीराव की एंट्री जो है यहां पर फिर से कहानी में होगी। और देखो सीधी सी बात है, एसीपी बाजीराव आते हैं ना तो कहानी नेक्स्ट लेवल हो जाएगी, ये बात हम सभी को पता है। हालांकि मैं आप सभी को बता दूं, एसीपी बाजीराव का किरदार जो ऋषि सक्सेना निभा रहे हैं, हाल ही में मराठी फिल्म के शूट करके वो पूरी तरीके से तैयार हैं। उनकी मूवी भी रिलीज हुई है, मराठी मूवी, और वहां पर बहुत अच्छा काम उनको मिल रखा है। वो ऐसे छोटे मोटे एक्टर नहीं है कि प्रोजेक्ट का इंतजार करेंगे, वो अच्छे स्टैब्लिश एक्टर है, उनको एक्टर प्रोजेक्ट मिलते रहते हैं एक के बाद एक। तो वो खाली गुमे किसी के प्यार में के ऊपर वो नहीं है कि ये नहीं मिला तो कुछ नहीं मिला, उनके पास और भी प्रोजेक्ट हैं काम करने के लिए। लेकिन इसके बावजूद यहाँ पर जब जिक्र हुआ तो सभी का सवाल निकल कर आया कि क्या फिर से उनकी कहानी में एंट्री होने वाली है। तो दोस्तों आप सभी को बता दूं कि इसको लेकर जो नई अपडेट है वो ऐसी है कि फिलहाल उन्होंने ऐसा कोई भी सीन शूट नहीं किया है कहानी के अंदर, केवल और केवल एक सीन के लिए उनका जिक्र हुआ है। लेकिन सीरियल के मेकर्स ने यह कहीं ना कहीं हमें पॉइंट कर दिया है कि एसीपी का किरदार सीरियल में कभी भी रिटर्न हो सकता है, because उसकी जो अभी भी उम्मीद है वो बाकी है हम लोगों के, because सभी ने उसका जिक्र किया है। अब यहां पर उनकी एंट्री क्यों नहीं हो रही है, तो देखो यार इसका रीजन साफ साफ क्लियर है कि पहले यहां पर ईशान का किरदार जो है वो एसीपी बाजीराव के आने के बाद इफेक्ट हुआ था। अब चिन्मय का किरदार आ गया है तो भी यहां पर जो Shakti Arora का किरदार है, ईशान का किरदार, वो यहां पर पूरी तरीके से इफेक्ट हुआ है, क्योंकि एक टाइम पर एक लीड ही सीरियल के अंदर रह सकता है, दो हो जाते हैं तो ऑडियंस जो है वो पूरी तरीके से डिवाइड हो जाती है। यहां पर चिन्मय आकर ईशान पर भारी पड़ने लगा है तो सोचिए एसीपी बाजीराव भी आ जाएगा तो चिन्मय और ईशान दोनों पर भारी पड़ जाएगा, या फिर ईशान दोनों के ऊपर भारी पड़ जाएगा, लेकिन ऑडियंस जो है वो तीन हिस्सों में डिवाइड हो जाएगी। एक कहेगा कि सभी को इससे शादी करनी चाहिए, दूसरा कहेगा सभी को इससे शादी करनी चाहिए, तीसरा कहेगा कि शिखा को हटाओ, चिन्मय को सभी का हस्बैंड बनाओ, और यहां पर ऐसी चीजें चलती रहेगी फिर। और यही चीजें सीरियल के मेकर्स को बिल्कुल पसंद नहीं आती है, because वो कहानी में फिर उलझ जाते हैं। और यही होता है जब यहां पर कई सीरियल आपने देखे होंगे सौ दो सौ एपिसोड में खत्म हो जाते हैं। रीजन यही है कि वो कुछ एक्स्ट्रा करने के चक्कर में खुद के सीरियल को डिस्ट्रॉय कर लेते हैं, और यहां पर कुछ चंद दिनों के टीआरपी के कारण वो लंबे टाइम तक टीआरपी चार्ट में स्टैंड नहीं कर पाते, एंड रीजन होता है लो टीआरपी एंड उसके बाद ऑफ एयर। अब यहां पर सीरियल गुम है किसी के प्यार में के मेकर्स बहुत अच्छी खासी स्टोरी लाइन लेकर यहां पर चल रहे हैं, एंड परफेक्ट, और परफेक्ट तो नहीं करूंगा, थोड़ी लो स्पीड में, लेकिन एक कंसिस्टेंट तरीके के साथ, और वो ऑडियंस का रिएक्शन से साफ पता चल रहा है कि ऑडियंस के क्या रिएक्शन है सीरियल को लेकर।
फिलहाल तो ओके ओके ही चल रहे हैं, बिकॉज यहां पर चिन्मय के किरदार ने आकर एक पॉजिटिव इफेक्ट कहानी को दिया है और आने वाले एपिसोड में और भी चटपटा एक किरदार होने वाला है जब ये सभी के साथ बॉन्डिंग क्रिएट करेगा। ऑल ओवर आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए दोस्तों, आप लोग कितने ज्यादा एक्साइटेड आने वाले एपिसोड में इस चौबीस घंटे को देखने के लिए सीरियल गुम है किसी के प्यार में के अंदर, एंड कितने डिसअपॉइंटेड है एसीपी बाजीराव के वापस ना आने को लेकर, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। कोई भी सवाल शेयर कर सकते हैं, सपोर्ट कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, यूजर नेम नजर आ ही रहा है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलूंगा आप सभी लोगों से अगले वीडियो में, जब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।